दोस्तों, न्यूटन का एक नियम है, लॉ ऑफ इनर्शिया, जड़त्व का नियम। आपने पढ़ा होगा, इस नियम के तहत कोई भी वस्तु अगर गतिमान है तो गतिमान रहना चाहती है, अगर वो स्थिर है तो स्थिर रहना चाहती है, यानी कि अपनी स्थिति का बदलाव करने का वो विरोध करती है। और स्थिति में बदलाव करने में ही सबसे अधिक एनर्जी आपकी नष्ट होती है। हमारे मन की स्थिति भी बिल्कुल ऐसी ही है। लंबे समय तक अगर आप उदास रहना सीख जाते हैं तो आपका मन उदास ही रहने लगता है। आपको लगता है या आपका मन इस बात को समझ जाता है कि हमें बस ऐसे ही रहना है, यही जीवन का एक निश्चित शेड्यूल है और इसी शेड्यूल में हमें चलना है। यानी ये कि अगर आप खुश रहते हैं तो आपका मन ये समझ जाता है कि हमें हर हाल में खुश रहना है। और अगर आप हमेशा धीर गंभीर बने रहते हैं, आप हमेशा उदास बने रहते हैं, तो आपके मन को लगता है कि यही स्वाभाविक गति है। तो इस गति को आपको तोड़ना पड़ेगा। देखो फ्रेंड्स, जीवन में खुशहाली सिर्फ बड़ी चीज़ों में नहीं है। प्रतिदिन आपको हंसने के अनेक कारण उपलब्ध होते हैं। इन कारणों को आपको पकड़ना पड़ेगा। एक छोटे बच्चे की ओर देखिए, कैसे उसकी हंसी कितनी निर्दोष होती है। वह कितनी छोटी छोटी बातों पर हंसता है, रोता है, रोता भी है तो अगले ही पल हंस पड़ता है। इसी प्रकार से आपको भी हर चीज़ में परेशानी देखना बंद करना है। कोई भी चीज़ अस्थायी नहीं है, आपके दुख भी नहीं, और ये चुनाव तुम्हारे लिए कोई और नहीं कर सकता। यानी कि दुखी रहना है या फिर खुश रहना है, ये डिपेंड करता है आपकी सोच पर। और यकीन मानिए, जिन वजहों से, जिन चीज़ों से, जिन लोगों से आज आप परेशान हैं, आज आप दुखी हैं, वो चीज़ें कल नहीं होंगी। लेकिन जो ये वक्त आप गुजार देंगे, ये बीता हुआ वक्त भी आपके पास नहीं होगा। तो सबसे मूल्यवान है आपका समय। इस समय का सही सदुपयोग करें, खुश रहें। और यकीन मानिए, अगर आप खुश रहेंगे तो आपकी काम करने की ऊर्जा बढ़ जाएगी, खुशहाली आपके पास आएगी, क्योंकि आप अपने मन से जिन चीज़ों को आकर्षित करेंगे, निमंत्रण देंगे, वही चीज़ें तो आपके पास आने वाली हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। आज है 9 जुलाई। चलिए शुरू करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। तो पहली खबर यहाँ पर यह है फ्रेंड्स कि यूपी बीएड का काउंसलिंग शेड्यूल अगले हफ्ते तक जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि यूपी बीएड का इस बार जो आयोजन है वो बुंदेलखंड विश्वविद्यालय के द्वारा किया गया है और इसकी जो काउंसलिंग शेड्यूल है वो अगले सप्ताह तक आ जाएगी। इसके बाद जो बच्चे होंगे वो अपनी काउंसलिंग करवा पाएंगे। काउंसलिंग में कोई नया बदलाव नहीं है, काउंसलिंग ऑनलाइन ही होगी और काउंसलिंग के समय सीट लॉक करने से पहले आपको एक निश्चित जमा राशि जमा करनी पड़ेगी जो कि आपके चुने गए स्कूल में भेज दी जाएगी। तो अभी थोड़ा सा वेट करिए, यूपी का, यूपी बीएड का जो काउंसलिंग शेड्यूल है ये अगले हफ्ते तक आ रहा है।
अगली न्यूज है कि CTET Result जुलाई के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। कापियों का मूल्यांकन चल रहा है और इसका जो रिजल्ट है जुलाई के अंत तक आने की सूचना प्राप्त हो रही है। वहीं पर बात करें अगर B S E B S T T की, की और रिजल्ट का, तो इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन आप धैर्य रखें। शिक्षक भर्ती परीक्षा का जो चौथा चरण होगा, जो कि अगस्त में आयोजित होने जा रहा है BPSC के द्वारा, तो इसमें आपको 100% मौका मिलेगा, यानी कि तब तक आपका जो STET का रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। पूरी तैयारियां चल रही हैं। अभी फ़िलहाल इसका परिणाम यानी कि रिजल्ट और आंसर की कब तक आएगी ये तो पता नहीं, लेकिन ये एक बात तो बिल्कुल तय है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा का जो चौथा चरण होगा उसके पहले पहले STET का रिजल्ट आपके हाथ में रहेगा। और CUET UG answer की आधे से अधिक जवाब गलत होने का दावा, तो एनटीए की बड़ी लापरवाही सामने आई है। अभ्यर्थियों का दावा है कि CUET UG 2024 की जारी आंसर की में 6 से अधिक पेपर के आधे से अधिक उत्तर गलत हैं। मनोविज्ञान, कानूनी अध्ययन, इकोनॉमिक्स, अंग्रेजी, बायोलॉजी में सबसे अधिक दिक्कत सामने आ रही है। तो छात्र यहाँ पर कह रहे हैं कि एनटीए की बड़ी लापरवाही सामने आई है और CUET UG में जो आंसर की जारी हुई है उसमें बहुत बड़ी संख्या में जो उत्तर हैं वो गलत हैं। और हाई कोर्ट ने माध्यमिक शिक्षा निदेशक समेत कई अफसरों के खिलाफ जारी किया वारंट। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जौनपुर इंटर कॉलेज नेवरिया के एक अध्यापक के वेतन भुगतान के मामले में आदेश के बावजूद 14 साल तक जवाब न दाखिल करने पर प्रयागराज के माध्यमिक शिक्षा निदेशक, वाराणसी के संयुक्त शिक्षा निदेशक, जौनपुर के जिला विद्यालय निरीक्षक, वित्त अधिकारी और कॉलेज के प्रबंधक समिति के मैनेजर के खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। यह आदेश न्यायमूर्ति सुभाष विद्यार्थी की एकल पीठ ने अध्यापक बजरंग बली दुबे की याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। कोर्ट में इन सभी को 5 जुलाई तक रिकॉर्ड समेत अदालत में पेश होने का आदेश दिया था, लेकिन न जवाब दाखिल हुआ न अधिकारी पेश हुए। इससे नाराज कोर्ट ने अधिकारियों के खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। याची के अधिवक्ता ने दलील दी कि वर्ष 2010 में दाखिल याचिका का जवाब तलब किया गया था, लेकिन करीब 14 साल बाद ये जवाब दाखिल नहीं हो सका। इस पर कोर्ट ने उन्हें 5 जुलाई को तलब किया था। मामले की अगली सुनवाई 19 जुलाई को होगी। और फीस नहीं लौटाने वाले कॉलेजों की अब मान्यता होगी निरस्त, तो यूजीसी की सख्त नीति, रुक जाएगा अनुदान। छात्रों की फीस न लौटाने पर अब कॉलेजों की मान्यता सीधे रद्द होगी। कॉलेजों को प्राथमिकता के आधार पर फीस और मूल प्रमाण पत्र वापस करने होंगे। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने छात्रों व अभिभावकों की शिकायतों पर पहली बार फीस वापसी नीति 2024 में सख्त कार्रवाई की रूपरेखा बनाई है।
ऐसी शिकायत मिलने पर विश्वविद्यालय और कॉलेजों की मान्यता रद्द करने, अनुदान ठोकने, ऑनलाइन व दूरस्थ शिक्षा पाठ्यक्रमों की मंजूरी समाप्त करने के साथ डिफॉल्टर सूची में डाल दिया जाएगा। ऐसे संस्थानों के नाम अखबारों के साथ आयोग की वेबसाइट पर पहली बार सार्वजनिक किए जाएंगे। अब तक ऐसे संस्थानों के खिलाफ सिर्फ जुर्माना लगाया जाता था। यूजीसी के सचिव प्रोफेसर मनीष जोशी ने सभी विश्वविद्यालयों और राज्य सरकारों को पत्र लिखकर कहा है कि ऐसे संस्थानों के खिलाफ आयोग सख्त से सख्त कार्रवाई करे। और यहाँ पर देखिए, इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों पर भी लागू होंगे नियम। तो नए नियम इंजीनियरिंग, मेडिकल, फार्मेसी, आर्किटेक्चर समेत सभी विश्वविद्यालय व कॉलेजों पर लागू होंगे। कोई छात्र दाखिले के बाद सीट छोड़ता है तो नियमों के तहत फीस में से कुछ राशि काटकर बाकी लौटाना अनिवार्य है। दाखिले की अंतिम तिथि से पंद्रह दिन पहले तक सीट छोड़ने पर हंड्रेड परसेंट, इसके बाद नब्बे परसेंट फीस वापस होगी। अंतिम तिथि के बाद पंद्रह दिन बाद तक अस्सी फीसदी और पंद्रह से तीस दिन में पचास प्रतिशत फीस वापस करनी पड़ती है। और देखो फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों से कहा था कि हमेशा आपको सचेत रहना है और अपने अनुभवों से जानो। हर स्थिति में खुश रहना आपका वास्तविक स्वभाव है और आप इसका चुनाव कर सकते हैं। यानी कि खुश रहना है, नाराज़ रहना है, दुखी रहना है, ये सब आपके चुनाव पर निर्भर करता है। मैंने आप लोगों से कहा था कि अपने लिए एक टारगेट सेट करिए कि अगले कुछ समय तक, एक दिन, दो दिन, तीन दिन तक आप बुरे लोगों से, बुरे विचारों से, दुखों से, परेशानियों के बारे में नहीं सोचेंगे और यकीन मानिए कि ये तीन दिन आपके सबसे अच्छे गुजरेंगे। आप अपने मन पर नियंत्रण कर सकते हैं, एक बार प्रयास करें।